Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. तो आज हम एक चीज़ के बारे में जानेंगे जो कि आजकल बहुत ही सुनने को मिल रही है, डार्क स्टोर्स। ये होते क्या हैं? क्या ये अंधेरे में बनाए जाते हैं या ये काम कैसे करते हैं? क्या ये काले रंग के होते हैं या इनमें अंधेरा होता है या ये ठंडे होते हैं? होते क्या है ये? तो आज हम इसी चीज़ को जानेंगे इसके बारे में। तो इसके अराउंड क्या क्या कंपनियां आ रही हैं और वो मार्केट में कैसा डिसरप्टिव प्रोडक्ट ला रही हैं, वो हम जानेंगे इस वीडियो में। तो एक 19 साल का लड़का आता है, वो लॉकडाउन में इंडिया में कोशिश करता है कि यार मैं ग्रॉसरी तुरंत डिलीवर कैसे हो जाए मेरे को, क्योंकि लॉकडाउन के समय जो भी ग्रॉसरी delivery थी वो दो या तीन दिन में हो रही थी। तो उसने Grofers देखा, big basket देखा और काफ़ी और ऐप्स देखे, उसने big bazar भी देख डाला, पर कोई भी उसको सेम डे या उसी घंटे उसी मिनट पे कोई भी delivery नहीं कर रहा था। तो उसने क्या किया, ऑब्वियसली सोल्यूशन खोजा। उसने एक नया आइडिया लाया जिसमें उसने कहा कि कोई भी चीज़, कोई भी ग्रॉसरी आइटम जो हमारी ऐप में लिस्ट है वो आपको हम 10 मिनट में आपके घर पहुंचाएंगे। तो किसी को विश्वास नहीं हो रहा था, यार ये कैसे कर सकते हो आप, 10 मिनट में कैसे पहुंचा सकते हो, ठीक है। तो आप अगर बैंगलोर में हो, आप अगर दिल्ली में हो, आप अगर मुंबई में हो, तो आप इतने बड़े शहर में जहाँ इतने ट्रैफिक्स होते हैं, आप 10 मिनट में कैसे पहुँचाओगे? तो वहीं पे इस लड़के ने लाया dark store का कॉन्सेप्ट। तो dark store एक वैसी जगह होती है जो कि एक छोटे से मार्केट एरिया को केटर करने के लिए उनको एक सेंट्रल पॉइंट पे बनाया जाता है, और वो dark store में कोई भी नॉर्मल सेलिंग नहीं होती है। वहाँ पे आप ऐसा नहीं कह सकते अबे ये ले 10 रुपये मेरे बिस्किट दे दे, नहीं करने वाला कोई वहाँ पे। वो सिर्फ स्टोर्स होते हैं, वो दुकान ऐसे नॉर्मल नहीं होते जहाँ पे आप सामान लोगे और पैसे दोगे और चले आओगे। वो डेडिकेटेड इन कंपनियों के स्टोर हाउस कह सकते हो या आप warehouse कह सकते हो, वो होते हैं। तो ये काम कैसे करता है? तो जैसे ही आपने अपने ऐप में एक ऑर्डर प्लेस किया, तो पहले क्या होता था, पहले एक सेंट्रल डेटा में जाता था, वो, वो डेटा देखते थे, वो डिमांड देखते थे, वो प्रोक्योर करते थे, फिर आपको पैक करते थे, फिर आपको ट्रांसपोर्ट करके घर भेज देते थे। पर इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा मैं वही प्रोडक्ट रखूँगा जो कि इंसान को डेली नीड में सबसे ज़्यादा ज़रूरत होता है। उन्होंने उन प्रोडक्ट्स को ही रखा जो कि बहुत ही ज़रूरी है और जो इंसान के डेली नीड्स में आते हैं। वो ऐसे प्रोडक्ट्स बिल्कुल नहीं रखे जिनमें जगह ज़्यादा ले, पैसे उतने ज़्यादा कमाए ना जा सके और जिनमें वैरायटी ऑफ चॉइस की वजह से कस्टमर चला जाए। तो उन्होंने ऐसे प्रोडक्ट रखे ही नहीं। उन्होंने ऐसे प्रोडक्ट रखे जो पर्सन को चाहिए और अभी चाहिए तो अभी मिल जाए तो बहुत ही बढ़िया होगा। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपने dark स्टोर्स में चीज़ें रखनी स्टार्ट की और सेम चीज़ ही वेबसाइट पे लिस्ट करते थे। ऐसा नहीं होता था कि वेबसाइट पे जो लिस्ट है वो आप ऑर्डर कर रहे हो और बाद में आपको पता चले अरे यार ये तो आया ही नहीं, तो वो नहीं हो रहा था इनके यहाँ। फिर इन्होंने क्या किया, जैसे ही आप ऐप में सामान सेलेक्ट करते हो, ऑर्डर करते हो, पेमेंट करते हो, तो इनके जो dark store होते हैं उनके मोबाइल में आ जाता है अच्छा ये ये आइटम आया। पर यार इतने बड़े dark store में खोजेंगे कहाँ पे। तो वो क्या करते थे, वो जो सॉर्टिंग होती है वो पहले से उनके यहाँ होती है, तो वो जब भी सामान आएगा अच्छा ये वाली बे में जाना, अच्छा इस वाले शेल्फ में, तो वो वहाँ से जाता है, वो सारे सामान उठाता है, पैक करता है और पैक करके काउंटर पे आ जाता है। फिर काउंटर में कौन होता है, या काउंटर में कौन होगा, ऑब्वियसली delivery वाला। delivery वाला वेट कर रहा है काउंटर पे, और आप उस delivery वाले को मिलने वाला है क्या, झोला, या वो झोला उनको मिलेगा, वो झोला वो उठाएंगे और वो झोला ले आके आपको दस मिनट में डिलीवर कर देंगे। पर यार दस मिनट में कैसे डिलीवर करेंगे? तो इनके dark store के नेटवर्क ही ऐसे होते हैं, वो शहर में ऐसे ऐसे जगह पे ही इनके नेटवर्क्स होते हैं जहाँ से वो आपको दस मिनट में डिलीवर कर सके। अगर ये कर सकते हैं तभी आपको सर्व करेंगे, वरना नहीं करेंगे। तो इनसे इसका फ़ायदा क्या हुआ, पहला, जल्दी इन्होंने डिलीवर किया, delivery एजेंट्स को ज़्यादा अप डाउन करना पड़ा, और ये क्या हो रहा है, ये ज़्यादा लोगों को सर्व कर पा रहे जल्दी से जल्दी। तो फर्स्ट, कम लोगों में ज़्यादा लोग को डिलीवर हो रहा है, क्योंकि delivery में ज़्यादा समय नहीं लग रहा है, इंसान जा रहा है, दे रहा है, चला आ रहा है, ठीक है। तो इसमें क्या हो रहा है, इनमें उसको पैसे भी बच रहे हैं क्योंकि कम लोगों को देना पड़ रहा है सैलरी delivery एजेंट्स को। तो दूसरी चीज़ इनकी बहुत ही अच्छी हो रही है, जो कस्टमर हो रहे हैं वो रिटेन हो जा रहे हैं, रह जा रहे हैं। यार मेरे को मैगी खाने का मन है, मैगी तो घर में है नहीं, चलो मैं दस मिनट में तो आ ही जाएगी, मैं ऑर्डर दे देता हूँ, दस मिनट तक कुछ और कर लूँगा। मैगी आ गई, बनाया, खाया। तो दस मिनट में ये ऐसे चीज़ें कर रहे हैं, क्योंकि ये एक dark store का मॉडल रख रहे हैं। तो dark store के लिए इन्होंने नॉर्मल स्टोर जैसे बड़ा स्टोर नहीं बना रखे हैं कि ये बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल, जैसे एक आप जाओगे डी मार्ट में जाओगे या big bazar में जाओगे, उनके स्टोर्स बहुत बड़े-बड़े होते हैं। तो उन्होंने वो सब नहीं किया, उन्होंने उनके स्टोर्स को बहुत ही छोटा रखा, कॉम्पैक्ट रखा, जहाँ पे सामान आ जाए, बस सामान भर जाना चाहिए, जब ज़रूरत हो वो निकल जाना चाहिए और डिलीवर हो जाना चाहिए। फिर इन्होंने एक और काम किया बहुत अच्छा कि क्योंकि ये जल्दी ही डिलीवर कर पाते हैं तो ये पेमेंट भी सबको टाइम पे कर पाते हैं। तो चाहे इनके सप्लायर हो, तो चाहे इनके delivery एजेंट्स हो, उनको जब टाइम पे पेमेंट मिलती है तो उनके भी पैसे नहीं फंसे रहते हैं और वो भी मोटिवेटेड रहते हैं इनके साथ अच्छे से वर्क करने के लिए। तो ऐसी ही एक कंपनी आई Zepto और उसने सारे ही चीज़ ऐसे काम किया और मार्केट को टोटली डिसरप्ट कर दिया। दस मिनट में आपको सामान पहुंचाने लग गए। पर यार दस मिनट में तो और भी कंपनियां करती थी। नहीं, इसके पहले तो स्विगी का इंस्टामार्ट वो इससे थोड़ा डिफरेंट मॉडल पर काम करता था, जहाँ पे वो ग्रॉसरी लोकल स्टोर से उठाते थे, लोकल स्टोर से उठा के आपको डिलीवर करते थे और ये कहते थे कि तीस मिनट में delivery हो रही है। ना स्विगी भी अपने इंस्टामार्ट्स को डार्क स्टोर्स में कन्वर्ट कर रहा है और वहाँ से उस जो है सप्लाई मॉडल को यूज़ कर रहा है। और आपको तो पता ही है, एक जन ने तो अपना नाम ही बदल लिया डर के मारे। तो ऐसा नहीं कहेंगे कि उन्होंने डर के मारे नाम बदल लिया, पर business तो business है, कोई कुछ भी कहता है। उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपना नाम Grofers से बदल के Blinkit कर लिया कि आप ब्लिंक करो और सामान आपके घर में आ जाएगा। और वो भी Zepto के मॉडल पे आ गए हैं कि दस मिनट में delivery होती है तो भैया मैं तभी करूँगा, वरना अपना देख लो, कहीं से मंगा लो। तो कुछ ऐसा था आइडिया एक Zepto का, जो कि एक उन्नीस साल के लड़के ने एक business बनाया। तो आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी और आपको अगर इससे कुछ सीखने को मिला तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करते हैं, वो भी ब्लिंक करते ही हो जाता है। तो आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में।